फैंस ये वीडियो आपको बताएगा जो कुछ बढ़ा करना चाहते हैं उनके भीतर किस तरह की फिलिंग होती है आर्नल्ड स्वाजनेगर एक छोटे परिवार से थे उन्होंने बहुत परियास करने के बाद इस मुकाम को आसिल किया है आप आज किसी भी स्थिति में हो लेकिन उसे बदल सकते हैं आर्नल्ड स्वाजनेगर की ये स्पीच आपको बताएगी कि जीवन में कुछ भी पाना कितना आसान है लेकिन अगर आपको पता हो कि आपको क्या चाहिए ये स्पीच अपने आपे एक सक्सेस स्टोरी है जिसे वास होना चाहिए कि आप कहा जा रहे हैं मेरा जन 1947 पे दूसरे विश्व यूद के बाद और स्टेडिया में हो था मैं खुद को किसान या एक कार खाने में एक करमचारी बनते या कुछ ऐसे नहीं देख सकता था बलही मेरे माता पिता यही चाहते थे कि मैं वहार हूं और एक उ कुछ और करने के लिए बनाओं मुझे याद है मैं 11 साल का था और मैंने अपने स्कूल में अमरिका के बारे में एक टॉक्यमेंटरी फिल्म देखी उस डॉक्यमेंटरी फिल्म में एक विशाल स्काइ स्क्रैपर्स दिखाया गया गगन चुंबी इमार्ते दिखाई गई मुझे वहाँ होना चाहिए, मैं वहाँ रहना चाहता हूँ, मैं इन छोटे फार्म हाउस और ये छोटी इमारतों के साथ नहीं रह सकता, एक दिन स्कूल के बाद मैं एक शोप में गया, और मैंने वहाँ एक मैगजिन देखी, जिस पर एक बॉडी बिल्डर की फोटो लगी थ जिसके कवर पर जिस पार्क लिखा था, जिस पार्क उस समय का तीन बार का मिस्टर यूनिवर्स का टाइटल पाने वाला शक्स था, मैंने उसे बड़े परदे पर हर कूल इसके रूप में देखा था, और मैंने खुझ से कहा, वा, ये मेरे जीवन का खाका है, ये मेरे नहीं कि वे कहां जा रहे हैं और मुझे ये पता था मैं कहां जा रहा हूं और मैं क्या करने जा रहा हूं और वे क्या बनने जा रहा हूं मैं इसके लिए बहुत आभारी था मैं एक बोडी बिल्लिंग चैंपियन बना चाता था जिस पार्क की तरह हैं जब आपके पास एक लक लोगों से यही कहा कि मैं गॉल्ड के लिए मेहनत करना हूँ, मेरे सामने Mr. Universe का टाइटल है, मैं जो भी कर रहा था, वो मुझे मेरे गॉल के पास ले जा रहा था, मेरा हर एक स्टेप, मेरे विजन को रियालिटी में बदल रहा था, मैं आने वाले समय को विजुलाइज कर रह है कि उदेशे होना, अगर आपकी पास उदेशे नहीं है, आप विजुलाइज क्या करेंगे, कुछ भी नहीं, आप बिल्कुल वैसे ही होंगे, जैसे पानी में एक जाहर को बिना कम पास टिवाइस के समंदर में छोड़ दें, और वे बस घूमता रहेगा, बस घूमता रह क्या, वे सिर्फ लक्षे हिंडूप से इधर उधर बहते चले गए, और फिर एक दिन अचाना कुन एक नौक में मिल जाती, वो शुरुआत में खुश हो जाते हैं, लेकिन फिर जब आप काम करते हैं, तो बस आप एक काम बन कर रहे जाते हैं, ये आपकी पसंद नहीं है, आनन्द लेते हैं, और वो ही सक्सेस की उचाई तक पहुशते हैं, क्योंकि वो अपने काम से प्यार करते हैं, और वो इसके लिए सब कुछ कर सकते हैं, वो कुछ भी सेक्रिफाइस कर सकते हैं इसके लिए, मैं अभारी महसूस करता हूँ, कि मुझे ये पता था, कि मैं क्या कर रहा हूँ, यह बिलकुल एक medical student की तरह है, क्योंकि उसे पता होता है, उसे कल doctor बनना है, मैंने कभी negative लोगों की बाते नहीं सुनी, अगर वो no बोलते थे तो मुझे yes सुनाई देता था, मैंने अपने goal के लिए 5-6 घंटे कड़ी मैनत किये, मैंने अपने आपको सुधा रहा है, अपने English accent को सुधा रहा है मैंने फिल्मों में काम करने के लिए acting के classes लिए, मैंने हमेशा अपने आपको upgrade किया है, हर वक्त upgrade किया है मैं बस करता चला गया, मैंने अपने vision पर काम किया, मेरे पास एक चलने के लिए दिशा थी, एक रास्ता था आप बीना vision के, कुछ भी नहीं है मुझे पता है, ये law of attraction से एक different topic था, लेकिन मुझे अमीद है, ये आपको ज़रूर पसंद आया होगा आपका यहां तक साथ देने के लिए गिल से धन्यवाद, थैंक यू बाइस